नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल pharmacy knowledge में। दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे ozenoxacin cream 1% weight by weight के बारे में, जिसके ब्रांड नेम है ओजेविड और यह एबट कंपनी द्वारा बनाया जाता है। दोस्तों, ये एक टॉपिकली यूज्ड क्रीम है जिसका यूज हम स्किन पे हो रहे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट के लिए करते हैं। दोस्तों, ये ओजेविड 5 ग्राम का ट्यूब में मार्केट में अवेलेबल है और इसके प्राइस को देखें तो इसमें one forty rupees for five gram रखा गया, एक सौ चालीस रुपये इस 5 ग्राम ट्यूब की कीमत है। दोस्तों, अब हम चलते हैं इसके यूजेस के बारे में। तो यूज जानने से पहले इसके कंपोजिशन को देख लें। तो इसका कंपोजिशन है ozenoxacin 1% weight by weight. अब इसके जानेंगे इसके यूज क्या-क्या है। ये मेनली स्किन पे हो रहे किसी भी तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करता है, जिसमें स्किन पे घाव हो जाता है या सोर्स एपियर्ड होते हैं या एलर्जी होता है किसी भी तरह का जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन के द्वारा होता है। इन सब चीज़ों के लिए हम इसका यूज करते हैं। जैसे एक हाईली कॉन्टाजिनियस कंडीशन है Impetigo, जिसे हम स्कूल सोर्स या रेड सोर्स भी कहते हैं, जिसमें स्किन पर और फेस पर लाल लाल दाने निकलने लगते हैं। इसके ट्रीटमेंट के लिए हम ozenoxacin cream का यूज़ करते हैं। साथ ही साथ कुछ और बैक्टीरिया जैसे कि Streptococcus pyogenes and Staphylococcus aureus जो स्किन में घाव करता है, इन्फेक्शन करता है, लेसन एपियर्ड करता है, साथ ही एलर्जी कॉज करता है, इन सब के ट्रीटमेंट के लिए भी हम इस ozenoxacin cream का यूज़ करते हैं। ये एडल्ट में हो रहे बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो कि स्किन पे होता है, इसके ट्रीटमेंट में भी यूज़ करते हैं। साथ ही साथ पेडियाट्रिक पेशेंट यानी बच्चों के केस में भी हम इसका यूज करते हैं। ऐसे बच्चे जो 2 महीने के एज से ऊपर हैं, उस केस में भी हम इसका यूज कर सकते हैं। अब हम जानेंगे इसके यूज कैसे करें, इस क्रीम का यूज कैसे करें। तो आप सभी जानते हैं ये एक एक्सटर्नल यूज्ड टॉपिकल एप्लीकेशन है। इसका यूज हम पूरे दिन में 2 बार करते हैं। यूज करने से पहले अपने हाथों को अच्छे तरीके से साफ कर लें, देन अफेक्टेड स्किन एरिया पर इस क्रीम को अप्लाई करें। याद रखें, मुंह में, आंख में, नाक में इस क्रीम का यूज़ नहीं किया जाता है। इन सब जगहों पे कभी ना लगाएं।
आ, तो आप सभी जान गए किसी भी स्किन पे हो रहे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट में हम इसका यूज़ करते हैं। अब हम जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट की बात। तो साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो ये ये क्रीम इरिदेमा यानी स्किन रेडनेस कॉज करती है। अगर किसी को भी ऐसे सीरियस साइड इफ़ेक्ट दिखे तो इस क्रीम का यूज तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर्स की सलाह लें। थैंक यू दोस्तों, किसी भी मेडिसिन को यूज करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेना ज़रूरी है। Thank you for watching this video.